तो सबसे पहले आपका एग्जाम्पल देखते हैं। इस एग्जाम्पल में आपका कह रहा है वो कि आप bridge cable is suspended from towers 80 metre apart and carries a load of 30 kilonewton per metre on the entire span, right. तो एक केबल है जो कि आपके टावर्स पे लगे हैं एंड टावर्स के बीच की डिस्टेंस 80 मीटर है और इस केबल में आपका यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड लगा है, राइट। दिख रहा होगा आपको कोई ये डायग्राम में भी। एंड इस UDL की जो इंटेंसिटी है वो है आपकी 30 किलोन्यूटन पर मीटर। देन कह रहा है if the maximum sag is 8 metre calculate the maximum tension in the cable. वो कह रहा है कि आपका मैक्सिमम सैग, जो आपका मैक्सिमम सैग कर रहा है केबल, वो आपका 8 मीटर है। दैट मीन्स आपका जो सेंटर पे आपका जो आपको डिप मिल रहा है दैट इज़ 8 मीटर। फिर कह रहा है calculate the maximum tension in the cable, आपको केबल में टेंशन निकालना है जितना भी मैक्सिमम आ रहा होगा। फिर एक क्वेश्चन तो आपका ये हो गया कि आपको केबल में टेंशन निकालना है। देन आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है वो, if the cable is supported by saddles which are stayed by wires inclined at 30 degree to the horizontal, determine the forces acting on the towers, right. फिर एक और क्वेश्चन क्या रहा है वो आपका, if the same inclination of back stay passes over pulley, determine the forces on the towers. तो आपको मैंने लास्ट क्लास में बताया था कि जो आपकी एंकर केबल और जो आपका टावर के ऊपर सपोर्ट्स रहता है वो आपका दो टाइप का रहता है। एक आपका पुली सपोर्ट रहता है और दूसरा आपका कैसा रहता है, सैडल सपोर्ट रहता है, है ना। तो दोनों ही केस के लिए आपके क्या फॉर्मूलेस होते हैं हमने देखे थे, है ना, किस तरीके से हम इसे करते हैं। तो यहाँ पे आपका दोनों ही केस के लिए पूछ रहा है वो, अगर आपका सैडल के ऊपर है, अगर आपका टावर के ऊपर आपका जो केबल पास हो रही है वो सैडल के थ्रू पास हो रही है, तो उस केस में आपके टावर में क्या फोर्सेज आने वाले हैं। एंड इफ इन केस आपका टावर के ऊपर पुली सपोर्ट हुआ तो उस केस में आपके क्या फोर्सेज आएंगे वो निकालना है आपको, ठीक है। तो दोनों ही केस के लिए पूछ रहा है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले एक बार मैं आपको उन फॉर्मूलेज को दिखा देता हूँ जो आपके फॉर्मूलेज होते हैं टावर के केस के लिए, राइट। मतलब दो केसेस होते हैं आपके पास। जैसे देखो आपको ये दो केसेस हैं आपके पास। तो एक आपका दिख रहा है आपको एक पुली सपोर्ट है, आपका राइट हैंड साइड वाला कैसा है, पुली वाला है, एंड आपका जो लेफ्ट हैंड साइड वाला है वो कैसा है, आपका सैडल है, राइट। आपका saddle mounted on rollers, rollers के ऊपर माउंटेड है। तो फॉर बोथ केसेस आपके फॉर्मूलेस क्या होते हैं ये आपको पता होने चाहिए। अगर आपका फॉर्मूलेस याद नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपके फॉर्मूलेस बहुत ही ईजिली डिराइव हो जाते हैं। आपको क्या ध्यान रखना है, इनमें आपका लोड कैसे ट्रांसफ़र होगा, क्या इनमें चीज़ें ध्यान में रखने वाली है, उनको ध्यान से सुनना। उसकी हेल्प से आप फॉर्मूलेस को ईजिली वहीं पर डिराइव करके सॉल्व कर सकते हो।
तो इन दोनों केसेस में आपको ध्यान रखने वाली बात क्या है वो समझो आप। जो आपका सैडल वाला केस होता है, पहला आपका सैडल केस है ना, पहले इसको देख लेते हैं। तो जो आपका सैडल वाला केस होता है, देखो जब आपका टावर पे वो फोर्सेस पूछेगा तो टावर पे आपके दो फोर्सेस आते हैं, एक आपका हॉरिजॉन्टल फोर्स आएगा और एक आपका वर्टिकल फोर्स आएगा। Due to the due to the tensions in the cable आपका टावर पे दो फोर्सेस आएंगे, एक आपका हॉरिजॉन्टल होगा और एक वर्टिकल होगा। तो दोनों ही आपको निकालने पड़ेंगे, ठीक है। तो ये हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल के बारे में आपको दोनों टावर्स के बारे में पता होना चाहिए। जो आपका सैडल रोलर के ऊपर माउंटेड होता है उस केस में अगर आपका देखो ये रोलर है यहाँ पे लगे हुए, तो ये वाली केबल आपकी होती है कौन सी, Suspension केबल, और लेफ्ट हैंड वाली होती है आपकी कौन सी, एंकर केबल, राइट। तो इन केबल्स में जो आपका टेंशन आ रहा है, इन टेंशन के कारण आपके क्या होगा, ये टेंशन आपका दो कंपोनेंट्स में रिजॉल्व होगा, एक आपका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा और एक आपका कैसा होगा, वर्टिकल कंपोनेंट होगा। सिमिलरली आपका एंकल, एंकर केबल का भी क्या होगा, एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा और एक वर्टिकल कंपोनेंट होगा, राइट। इनको आप नाम दे सकते हो, इसको आप एच एस दे दो एंड इसे वी एस दे दो। एस क्यू लिख रहा हूँ क्योंकि आपका Suspension केबल का है, और ये आपका वी ए लिख दिया मैंने इसको क्योंकि आपका ये क्या है, एंकर केबल का वर्टिकल फोर्स है, और ये आपका एच ए हो गया, ठीक है। तो सैडल वाले केस में आपको एक बात ध्यान में रखनी है कि आपका ये सैडल क्या है, रोलर के ऊपर माउंटेड है, नीचे रोलर लगे हैं। तो इसको इक्विलिब्रियम में रहने के लिए आपका जो इसमें हॉरिजॉन्टल फोर्सेस लग रहे हैं वो आपके इक्वल लगने चाहिए। That means आपका जो एच एस है वो आपका एच ए के बराबर होना चाहिए, राइट। तो फॉर इक्विलिब्रियम केस आपका एच एस और एच ए दोनों ही इक्वल होने चाहिए, क्योंकि दोनों आपके अपोजिट नेचर के हैं, दोनों की डायरेक्शन डिफरेंट है। That means आपके वो क्या होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए, राइट। तो फर्स्ट आपका ये होता है, ये आपको कंडीशन ध्यान रखनी पड़ेगी फॉर सैडल केस। आप वर्टिकल फोर्स निकालते हो तो वर्टिकल फोर्स आपका क्या हो जाएगा, total vertical force on tower, इसे हम वी टी कह देते हैं। This will be equal to V A plus V S, right. आपके V A and V S दोनों ही आपके डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहे हैं, तो दोनों के सेम डायरेक्शन है, तो दोनों आपके क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे। तो इसलिए मैंने यहाँ पे दोनों को ऐड कर दिया, तो आपका टोटल प्रेशर ऑन टावर्स मिल जाएगा, राइट। अब ये वी ए वी एस की वैल्यू कैसे निकालोगे आप, ये जो आपके टेंशन्स हैं इनको रिजॉल्व करके निकालोगे, है ना। रिजॉल्व करोगे आप इन टेंशन को horizontal direction and vertical direction में, तो आपको ये V A and V S की वैल्यूज मिल जाएगी, राइट। ये बात थी आपकी किसकी, ये आपकी कहानी थी आपकी सैडल वाले की केस के लिए, ठीक है।
फिर हम बात करते हैं आपका इस पुली वाले केस के लिए। तो इन केस ऑफ पुली यहाँ पे आपका क्या होना चाहिए, देखो यहाँ पे भी आपका सेम होगा, जो आपके ये टेंशन्स हैं ये आपके दो पार्ट्स में रिजॉल्व होंगे, एक हॉरिजॉन्टल और एक वर्टिकल, राइट। बट यहाँ पे आप एक बात नोटिस करोगे, जो आपकी पुली है उसके ऊपर से आपकी जो केबल जा रही है, तो इस केस में आपका क्या होगा, जो आपकी सस्पेंशन केबल होगी और जो एंकर केबल होगी वो दोनों सेम ही रहेगी। तो देयरफॉर इन दोनों ही केबल्स में आपका सेम टेंशन आएगा। तो इन दिस केस आपकी जो कंडीशन इंपॉर्टेंट है जो आपको ध्यान में रखनी है वो ये है कि tension in suspension cable will be equal to tension in anchor cable. इस केस में आपको ये बात ध्यान में रखने वाली बात है, ठीक है। तो टेंशन दोनों में ही सेम रहेगा, तो आप बेस्ड ऑन दिस एंगल इनको रिजॉल्व कर सकते हो, जो आपका हॉरिजॉन्टल से एंगल बना रहे हैं दोनों ही केबल। तो यहाँ पे आपका एक एच मिल जाएगा और एक आपका यहाँ पे एच ए मिलेगा और यहाँ पे आपका एच एस मिलेगा, राइट। एंड यहाँ डाउनवर्ड डायरेक्शन में आपको दो वर्टिकल फोर्सेस मिल जाएंगे, एक वी एस मिलेगा एंड एक वी ए मिल जाएगा, राइट। तो फॉर दिस केस अगर हम आपका हॉरिजॉन्टल फोर्स बोलूँ आपका टावर पे, तो जो आपका एच एस है वो एच ए के बराबर होगा या नहीं होगा ये नहीं कह सकते हम, ये दोनों डिफरेंट हो सकते हैं, है ना, क्योंकि यहाँ पे तो आपका रोलर नहीं है तो ये दोनों डिफरेंट हो सकते हैं, क्योंकि आपका ये फिक्स सपोर्ट है तो आपका कहीं मूव नहीं करेगा। और एच एस और एच ई की वैल्यू इक्वल होगी या नहीं होगी ये डिपेंड करेगा आपका इनके एंगल्स पे, जो आपके केबल हॉरिजॉन्टल से बना रहे हैं, जो आपका ये अल्फा और थीटा दिख रहा है ना, अगर आपके ये दोनों डिफरेंट है तो आपकी इन दोनों की वैल्यूज डिफरेंट रहेगी, और अगर आपके ये दोनों एंगल सेम है तो आपकी दोनों की वैल्यू सेम रहेगी। तो ये आपका टोटली एंगल पे डिपेंड कर रहा है, और in most of the cases आपके एंगल डिफरेंट मिलेंगे आपको, तो आपका एच ए और एच एस दोनों ही डिफरेंट मिलेगा, राइट। तो फॉर दिस केस अगर आपका मैं टोटल हॉरिजॉन्टल फोर्स पूछूं, बोलूं टावर पे, तो वो आपका क्या होगा, H H S minus H A, है ना, आपके अपोजिट डायरेक्शन में है। अगर आपका एच एस बड़ा है तो एच एस से माइनस कर दो, अगर आपका एच ए बड़ा है तो एच ए से माइनस कर दो, राइट। तो मैंने आपका एच एस को बड़ा माना है, इसलिए आपका एच एस से एच ए को माइनस कर दिया, राइट। तो हॉरिजॉन्टल टावर आपका क्या निकलेगा, इन दोनों के डिफरेंस से मिलेगा। एंड सिमिलरली आपका जो वर्टिकल फोर्स मिलेगा आपको टावर पे, वो दोनों का समीशन से मिलेगा, क्योंकि दोनों सेम डायरेक्शन में है। तो V A plus V S, right. तो इतना हमने आपका देख चुके थे ऑलरेडी, ठीक है। तो ये आपको देखो यहाँ पे फॉर्मूले याद रखने की जरूरत नहीं है, मैंने आपको फॉर्मूलेज भी लिखाए हैं, बट फॉर्मूले याद रखने की जरूरत नहीं है, आपको केवल बेसिक नॉलेज याद रहनी चाहिए और रिजल्ट करना आपको ऑलरेडी आता है, तो आप इन नॉलेज की हेल्प से ईजिली सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो अब इस क्वेश्चन को करना सॉल्व करते हैं। देखो ये टावर से फोर्सेस निकालने से पहले हमें टेंशन की वैल्यू पता होनी चाहिए, जो आपका टी मैक्स दिख रहा है। तो आपका फर्स्ट स्टेप ये होगा कि आप इस टेंशन को निकालो, ठीक है। तो टेंशन निकालने के लिए पहले आपको पूरा क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ेगा, राइट, क्योंकि आपका पहला क्वेश्चन वो यही कह रहा था कि if the maximum sag is eight metre Then calculate the maximum tension in the cable. यही कह रहा है। तो टेंशन निकालते हैं। टेंशन देखो आपका कैसा निकलेगा, उसके लिए आपको वर्टिकल फोर्स निकालना पड़ेगा वी ए, जो आपकी रिएक्शंस मिल रही है दोनों सपोर्ट्स पे, V A and V B, and आपको हॉरिजॉन्टल रिएक्शन भी निकालनी पड़ेगी, राइट। इनकी हेल्प से ही आपका टेंशन निकलता है। तो सबसे पहले आपके रिएक्शंस निकाल लेते हैं। तो in this case reaction vertical force जो आपका दिख रहा है आपको, राइट, इस केस में आपकी जो लोडिंग मिल रही है आपको और जो केबल है वो दो काफ़ी यूनिफॉर्मली है, राइट, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड है आपका, सिमेट्री सिमेट्रिक लोड है आपका, राइट, क्योंकि आपका जो लोड मिल रहा है वो आपका सिमेट्रिक है, दोनों तरफ सेम है। और जो आपके केबल्स के एंड है वो भी आपके सेम पॉइंट पे है, मतलब उनकी हाइट सेम है केबल्स के एंड की। इट इज़ पॉसिबल कि आपका केबल्स की हाइट डिफरेंट हो सकती है, है ना, एक आपका थोड़ा नीचे हो, एक और थोड़ा ऊपर हो, तो इन दैट केस आपकी ज्योमेट्रिक सिमेट्री नहीं होगी, राइट। जब आप सिमेट्री कंसिडर करते हो किसी चीज़ को निकालने के लिए, अगर आप मतलब इजी वे में निकालने की कोशिश कर रहे हो और आप सिमेट्री को कंसिडर कर रहे हो, तो आपको वहाँ पे दो चीज़ों को ध्यान रखना पड़ता है। एक आपकी लोडिंग सिमेट्री होनी चाहिए, सेकंड आपकी ज्योमेट्री भी सिमेट्री होनी चाहिए, जो आपका स्ट्रक्चर की ज्योमेट्री है वो भी सिमेट्रिक होना चाहिए। तो इस केस में आपके दोनों ही चीज़ें हैं, लोडिंग भी सिमेट्रिक है आपका और स्ट्रक्चर की सिमेट्री भी आपकी, ज्योमेट्री भी आपकी सिमेट्रिक है। तो फॉर दिस केस जो आपका टोटल लोड होगा वो आपका इक्वली दोनों ही रिएक्शंस पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो V A will be equal to V B, right, and that will be equal to total load divided by two. तो आपका जो टोटल लोड एक्ट कर रहा है इस केबल में वो कितना होगा, फटाफट से मुझे बताओ, टोटल लोड कितना होगा आपका। आपका UDL है, तो UDL की इंटेंसिटी कैसे निकालते हैं, टोटल लोड कैसे निकालते हैं, आपकी इंटेंसिटी से मल्टीप्लाई कर देते हो आप किसको, उसकी लेंथ को। तो thirty by eighty will be the total load, it will be thirty multiply by eighty, right. तो ये आपका आ जाएगा, चलो थोड़ा सा निकालने की जरूरत नहीं है, वैसे ट्वेंटी फोर हंड्रेड आ जाएगा। देयरफॉर जो आपका वी ए होगा this will be equal to V B and this will be equal to total load divided by two. तो थर्टी बाई एटी कितना हो गया, ट्वेंटी फोर हंड्रेड हो गया, divided by two, right, and this will be equal to twelve hundred kilometre, right. तो अगर आपको सिमेट्री का ध्यान है तो आप इजीली भी कैलकुलेट कर सकते हो चीज़ों को, है ना। अगर आपको सिमेट्री नहीं मिलती है तो फिर आपको क्या करना पड़ता है, आपको मोमेंट लेना पड़ता है किसी एक पॉइंट पे, या तो आप ए पॉइंट पे मोमेंट ले लो या फिर आप बी पॉइंट पे मोमेंट ले लो, राइट। ठीक है, आपका वर्टिकल फोर्सेस निकल गए V A and V B. Next हम देखते हैं आपका हॉरिजॉन्टल फोर्स निकालने के लिए। तो फॉर हॉरिजॉन्टल फोर्स निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको मोमेंट लेना पड़ेगा। अब मोमेंट कहाँ पे लेना है ये आप मुझे बताओगे, कोई बता सकता है कि अब मोमेंट कहाँ पे लूँ मैं टू कैलकुलेट हॉरिजॉन्टल फोर्स? अगर मैं आपका ए या बी पॉइंट पे आपका मोमेंट लेता हूँ तो आपका एच उसी पॉइंट से पास हो रहा है, राइट। तो दोनों ही आपके जीरो हो जाएँगे हॉरिजॉन्टल फोर्सेस, तो आप निकाल नहीं पाओगे। तो आपको कोई भी एक डिफरेंट पॉइंट पे आप ले सकते हो जिसकी डिस्टेंस आपको पता हो। तो केबल में आपको सेंटर पॉइंट की डिप पता है, राइट। सेंटर में आपका 8 मीटर का डिप है, तो आपको सेंटर पे मोमेंट लेना चाहिए। क्लियर हो गया? वैसे तो मैंने आपको हॉरिजॉन्टल फोर्स का फॉर्मूला भी लिखा रखा है इन केस ऑफ UDL, आप फॉर्मूला भी डायरेक्ट यूज़ कर सकते हो, बट फॉर्मूले में इतना डिपेंडेंट मत रहो, क्योंकि फॉर्मूला अगर भूल गए आप तो आप क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाओगे, राइट। तो इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ कि फॉर्मूले पे डिपेंडेंट ना हो के भी आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। ये आपका बेस्ट तरीका रहता है। फॉर्मूले आपको हेल्प करते हैं जल्दी क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, but if in case formula भूल गए आप तब भी आपको पता होना चाहिए कैसे सॉल्व करना है क्वेश्चन को, है ना। तो अगर हम आपका मोमेंट लेते हैं, moment at C and it will be equal to 0, तो इसकी इक्वेशन क्या मिलेगी फटाफट से बताओ मुझे। देखो मोमेंट एट सी ले रहा हूँ मैं और आपका लेफ्ट हैंड साइड कंसिडर कर रहा हूँ, ठीक है। ओनली लेफ्ट हैंड साइड आपके जो लोड लग रहे हैं सेंटर के उसको आप देखोगे, ठीक है, इसके अलावा कोई लोड नहीं देखोगे। ये आपका सेंटर है, यहाँ पर इस सेंटर के लेफ्ट हैंड साइड में जो आपका लोड दिख रहे हैं उनको आप कंसिडर करो और मुझे मोमेंट की इक्वेशन बताओ फटाफट से क्या आने वाली है। सबसे पहले आपका एक एच फोर्स है, है ना, और इसकी डिस्टेंस फ्रॉम सेंटर पॉइंट कितनी है, 8 मीटर है, जो आपका सेंटर डिप है, राइट। देन आपका एच आपका कैसा मोमेंट क्रिएट कर रहा है आपका सेंटर के अराउंड, ये क्रिएट कर रहा है आपका एंटी क्लॉकवाइज, राइट। तो एंटी क्लॉकवाइज को मैंने पॉजिटिव मान लिया, that means मैं क्लॉकवाइज को नेगेटिव मानूँगा। देन आपका वी ए फोर्स है, वी ए आपका क्लॉकवाइज क्रिएट कर रहा है, इसलिए मैं आपका वी ए को नेगेटिव मान रहा हूँ। तो V A multiply by V A की डिस्टेंस सेंटर तक कितनी है आपकी, 40 है, राइट। टोटल लेंथ आपकी 80 है और सेंटर तक 40 हो जाएगी। ये आपका एच और वी ए का करंट मोमेंट आ गया। देन आपका नेक्स्ट मोमेंट आएगा ड्यू टू एक्सटर्नल लोड्स, जो आपका UDL एक्ट कर रहा है। तो from A point to centre आपका जो UDL एक्ट कर रहा है उसी का लोड आपको कंसिडर करना है। तो ए से लेके सी तक का जो आपका टोटल लोड होगा UDL का वो कितना होगा, that will be 30 multiply by 40।
राइट इतना ही होगा आपका टोटल लोड। और ये आपका पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा, इसको ध्यान रखना पड़ेगा। मैंने नेगेटिव लिख दिया बट आपका ये पॉजिटिव होगा, क्योंकि आपका ये एंटी क्लॉकवाइज क्रिएट कर रहा है मोमेंट, राइट। और ये आपका एक्ट कहाँ पे करेगा, ये आपका इस डिस्टेंस के मिड पॉइंट पे एक्ट करेगा, that means forty by two. तो फोर्टी बाई टू कितना होता है आपका, ट्वेंटी होता है, and equal to zero, right. Clear है सभी को? आपका जो इतना लोड था, मैंने इस लोड को कंसीडर किया, देखो इतना वाला, राइट। तो इसकी डिस्टेंस आपकी टोटल फोर्टी है यहाँ तक।
Excuse sir.
Yes, हाँ बोलो।
सर बोले सर एच इंटू एट, एट कहाँ से आए सर? एट तो डिस्टेंस।
एच है जो आपका, जो एच है उसका अगर मैं आपका पीछे की तरफ प्रोजेक्शन बढ़ाता हूँ तो इसका लाइन ऑफ एक्शन की distance from C point eight metre आपको गिवन है, राइट। यही डिस्टेंस होगी आपकी एच की, जो आपको ये एट मीटर दिख रहा है, Okay.
Yes sir, yes.
And UDL का आपका फोर्टी लेंथ तक आपका यहाँ पे सेंटर पैक कर रहा होगा, तो इसकी डिस्टेंस ट्वेंटी होगी, ठीक है। अब आप इस इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हो, आपको एच की वैल्यू मिल जाएगी। तो एच की वैल्यू अगर आप सॉल्व करते हो तो वो आपको मिल रही है, हम्म, ये आपको मिल रही है थ्री थाउजेंड, ठीक है। आप इसको क्रॉस चेक कर देना बाद में सॉल्व करके, डिस थ्री थाउजेंड, ओके। तो आपने अब एच कैलकुलेट कर दिया है, वी कैलकुलेट कर दिया है, तो इन दोनों वैल्यू से आप टेंशन को निकाल सकते हो। मैंने आपको बताया था ना कि जो आपका ये होता है वर्टिकल फोर्स और ये आपका टेंशन, ये आपका हॉरिजॉन्टल फोर्स है। टेंशन निकालने के लिए मैंने आपको बताया था कि जब आपको वी, वी बी और sorry vertical force and horizontal force पता होती है तो आप इसका रिजल्टेंट निकाल के टेंशन को निकाल सकते हो, राइट। वो आपका कहीं यहाँ पर एक्ट करेगा, क्लियर है। यही आपका जो आपका मैंने डायग्राम बनाया, यही आपका टेंशन होगा, राइट। अब आप इस केस में एक चीज़ नोटिस करना कि जो आपकी ये केबल है, ये आपकी सिमेट्रिक केबल है, दोनों में आपका लोड भी UDL लग रहा है, तो आपका जो ए पॉइंट है और जो आपका बी पॉइंट है दोनों में आपका सेम टेंशन आ रहा होगा, राइट, क्योंकि आपका वी ए और वी बी दोनों ही बराबर है और आपका एच भी बराबर है दोनों में, है ना। तो वी ए और वी बी की वैल्यू इक्वल है, एच की वैल्यू भी इक्वल है, तो that means आपका दोनों ही पॉइंट्स में सेम टेंशन आ रहा होगा, तो केबल में आपका सेम ही टेंशन आ रहा होगा थ्रू आउट द केबल, क्लियर है। तो आपको ये टी की वैल्यू निकालनी है। अब टी की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं ये मैं आपको मैंने बताया था कि रिजल्टेंट का जो फॉर्मूला होता है तो T will be equal to under root of V A का स्क्वायर प्लस एच का स्क्वायर।
राइट। ये फॉर्मूला आपको दिखाया था मैंने, सबको याद है फॉर्मूला? ठीक है, तो आप इस फॉर्मूले देखो, ये आपका रिजल्टेंट का फॉर्मूला होता है, ठीक है। जब दो फोर्सेज आपके लगे हों और दो फोर्सेस का रिजल्टेंट निकालना हो तो आपको ये फॉर्मूला यूज़ करना पड़ता है, है ना। F one plus F two, F one का स्क्वायर प्लस एफ टू का square plus two F one F two cos theta, पढ़ा होगा आपने, ये आपका थीटा है यहाँ पर, राइट। तो from in from this formula we can calculate T tension, T max, इसे मैक्स भी लिख सकते हैं क्योंकि आपका मैक्सिमम वैल्यू होगी, ठीक है। तो इसमें आप वैल्यूज़ को पुट कर दो। वी ए आपका 1200 है तो 1200 का स्क्वायर, एच आपका 3000 है तो 3000 का स्क्वायर, एंड इसको आप कैलकुलेट करोगे, सॉल्व करोगे तो आपको जो टी मैक्स की वैल्यू मिल रही है वो आपकी आ रही है 3231.1 किलो न्यूटन। ये आपको टी मैक्स की वैल्यू मिल रही है, ठीक है। तो आपने पहला क्वेश्चन सॉल्व कर दिया कि आपका maximum tension in the cable कितना था, राइट। तो इन केस ऑफ UDL आपको टेंशन निकालना थोड़ा ईजी पड़ता है कंपेरेटिव टू पॉइंट लोड्स वाला केस जो आपका था, है ना। वहाँ पे आपको हर एक सेगमेंट में आपको डिफरेंट टेंशन मिलेगा due to different point loads, है ना। तो बट इन दिस केस आपका पूरे ही केबल में आपका सिमिलर लोड लग रहा है, UDL इंटेंसिटी, है ना, इंटेंसिटी 30 सेम इंटेंसिटी का लोड लग रहा है पूरी केबल में, तो आपको सेम ही टेंशन मिलने वाला है पूरे केबल में, है ना। ए और बी में आपको सेम टेंशन मिलेगा and that will be equal to 3231.1 kilo newton, ठीक है। तो टी मैक्स हमने निकाल दिया है, राइट। अब आपको क्या करना है, अब आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या थे आपके कि इफ इन केस आपका टावर में सैडल माउंटेड है तो फॉर that case आपका टावर्स में क्या, क्या हॉरिजॉन्टल फोर्स आएगा, क्या वर्टिकल फोर्स आएगा, वो निकालना है। फिर आपको गाइडेड पुली सपोर्ट के लिए भी निकालना है। तो आपने यहाँ पे टी मैक्स तो निकाल दिया है, है ना, जो आपका यहाँ पे टी मैक्स दिख रहा है आपको डायग्राम में, दोनों ही केबल्स के डायग्राम में आपको जो आपका टी मैक्स दिख रहा है ये आपने कैलकुलेट कर दिया है। अभी भी कुछ अननोन्स वैल्यू है जिसको आपको वैल्यूज चाहिए होगी to solve this case, right, to solve, to resolve this components and calculate horizontal and vertical forces on tower. That is these angles alpha and theta, ये एंगल्स आपको पता होना चाहिए तभी आप किसी भी फोर्स को कम रिजॉल्व कर पाओगे, राइट। तो अल्फा की वैल्यू आपको क्वेश्चन में गिवन है, अगर हम चेक करें अल्फा की वैल्यू तो देखो, if the cable is supported by saddles which are stayed by wires inclined at 30 degree to the horizontal, तो अल्फा इज गिवन, अल्फा की वैल्यू कितनी है आपको, थर्टी डिग्री गिवन है, राइट। बट थीटा की वैल्यू आपको गिवन नहीं है, तो थीटा की वैल्यू आपको कैलकुलेट करनी पड़ेगी, राइट। जो आपकी सस्पेंशन केबल है वो हॉरिजॉन्टल से कितना एंगल बना रही है, इसको आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा। क्लियर है? तो देखो अब हम कैसे कैलकुलेट करेंगे थीटा को, यहाँ पे देखो इसी डायग्राम से कैलकुलेट करेंगे। जो आपका ये डायग्राम दिख रहा है, राइट, ये केबल आपकी इस तरीके से आगे की तरफ बढ़ रही है, तो यही आपका थीटा है केबल का। विद द हेल्प ऑफ, देखो ये जो आपका टेंशन दिख रहा है, ये टेंशन आपका हॉरिजॉन्टल से कितना एंगल बना रहा है, थीटा बना रहा है। तो हमको यही एंगल कैलकुलेट करना है। तो ये एंगल कैलकुलेट करना काफ़ी ईजी है, आपको बताया था मैंने, आप टेन थीटा की हेल्प से कैलकुलेट कर सकते हो। आपको एच की वैल्यू पता है, बेस पता है और आपका वर्टिकल फोर्स भी पता है, तो आपका परपेंडिकुलर एंड बेस दोनों ही चीज़ पता है, राइट। तो आप क्या करोगे यहाँ पर, सिंपल सा टेन थीटा का फॉर्मूला लगाओगे, tan theta will be equal to V divided by H, है ना। तो आप इसको सॉल्व कर लो, तो यहाँ से आपको थीटा मिल जाएगा। मैंने क्यों लिख रहा हूँ थीटा को, आप थीटा समझना चाहिए, ठीक है। यहाँ से आपको जो थीटा मिल रहा है वो 21.80 डिग्री मिल रहा है। सभी को क्लियर है ये थीटा कैसे निकाला मैंने? एक बार मुझे कंफर्म कर दो, फिर हम आगे बढ़ते हैं, क्योंकि थीटा इज इंपॉर्टेंट, बिना थीटा के आपको सॉल्व नहीं कर पाओगे क्वेश्चंस को। बताएँ थीटा क्लियर है सभी को? हमने आपके नॉर्मल ट्रायंगल को यूज़ करा है, जो आपका ट्रायंगल बन रहा है, है ना। बताओ फटाफट से, सभी लोग एब्सेंट है क्या? अमन, अंश, अनूप, किसी के प्रेजेंट नहीं लगाऊँगा, सब कोई नहीं बोल रहा है। हम्म,
Yes sir.
Yes sir yes sir.
Present हूँ सर।
हाँ तो बोलो ना फिर, कौन बोलेगा?
यस।
ठीक है, तो आपका थीटा निकल गया। अब हम आपका फोर्सेस निकालते हैं टावर। तो सबसे पहले आपका केस लेते हैं सैडल वाला केस, ठीक है। तो in case of saddle, right, H S और एच ए की वैल्यू आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। अब आपको देखो यहाँ पे क्या पता है, एंगल्स पता है अल्फा एंड थीटा, और आपको टी मैक्स की वैल्यू गिवन है, तो आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। पर अभी आपको टी वन की वैल्यू गिवन नहीं है। देखो यहाँ पे जो आपका ये टी वन है, इसकी वैल्यू गिवन नहीं है, तो ये भी आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा, राइट। तो वो कैसे कैलकुलेट करेंगे उसको देख लेते हैं। देखो in case of saddle mounted cables, in this case आपका जो एच एस होगा वो आपका एच ए के बराबर होगा, राइट। तो H will be equal to H S equal to H A, राइट। और ये जो आपका मैंने एच लिखा है ये क्या है, हॉरिजॉन्टल फोर्स ऑन टावर, ठीक है। तो फॉर दिस केस आपका जो एच एस होगा, H S will be the horizontal component of T max, तो टी मैक्स कॉस थीटा, यही होगा आपका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। आपको रिजॉल्व करना मैंने सिखाया है, अब तो हमने आप लोग ट्रस भी कर चुके हो, ट्रस में इतना रिजॉल्व करना सीखा है, तो इसमें आपको दिक्कत नहीं आनी चाहिए, है ना। तो T max multiply by cos theta will be the horizontal component of T max. Similarly आपका जो horizontal component of anchor cable होगा that will be equal to T one multiply by cos alpha, ठीक है। अल्फा को मैं आपका एट द रेट से लिख रहा हूँ, यहाँ पे कीबोर्ड में अल्फा नहीं है, ठीक है। तो फॉर दिस केस, सॉरी मैंने आप यहाँ पे प्लस लिख दिया, आपको कोई बता भी नहीं रहा है, प्लस नहीं होंगे आपके, दोनों बराबर होंगे, है ना, ये दोनों इक्वल रहेंगे आपके, क्योंकि आपका रोलर सपोर्ट है, क्लियर है। तो इस इक्वेशन में आपको टी मैक्स की वैल्यू गिवन है, टी वन की वैल्यू नहीं पता है, कॉस थीटा की वैल्यू पता है, एंड सबकी वैल्यू पता है, केवल टी वन की वैल्यू नहीं पता है। तो टी मैक्स की वैल्यू कितनी है आपके पास, three two three one point one हो गई, मल्टीप्लाई बाय कॉस थीटा की वैल्यू कितनी है, twenty one point eight zero degree, right, equal to T one multiply by cos alpha की वैल्यू आपको गिवन है दैट इज थर्टी डिग्री, तो cos thirty degree, right. From this equation you can calculate T one, right. तो यहाँ से आपको टी वन मिल जाएगा। तो टी वन कितना आ रहा है आपका, मैं आपको वैल्यू लिख देता हूँ डायरेक्ट, आप लोग बाद में क्रॉस चेक कर लेना उसको। टी वन आपका आ रहा है three four six four point one kilo newton, ठीक है। तो यहाँ से आपने टी वन को कैलकुलेट कर दिया। टी वन निकालना इसलिए इंपॉर्टेंट था ताकि आप वर्टिकल प्रेशर निकाल पाओ टावर पे, राइट। तो अगर आपका वर्टिकल प्रेशर निकालते हैं हम टावर पे, vertical pressure in tower VT will be equal to VA, VS plus VA, right? And VS की वैल्यू आपकी क्या होगी? VS is the vertical component of T max, that means T max multiply by sin theta, and theta की वैल्यू कितनी है 21.80, and then plus T1, T1 की वैल्यू हमने कैलकुलेट कर चुके हैं 3464.1, है ना। VA की वैल्यू क्या होगी, vertical component of T1 and T1 sin theta, तो sin alpha, sorry sin alpha कितना है, 30 डिग्री है।
राइट। तो जो आपकी ये इक्वेशन आपके यहाँ पे टी मैक्स की वैल्यू गिवन है ऑलरेडी, टी मैक्स की वैल्यू कितनी है आपकी, 3231 है, आपने कैलकुलेट कर रखी है 3231.1। आप इसकी वैल्यू यहाँ पे पुट करो और आपको वी टी मिल जाएगा, total vertical pressure on tower. तो V T will be equal to, ये आपका आ रहा है 2931.98 किलोमीटर। तो ये आपका वर्टिकल फोर्स ऑन टावर आ गया। तो आपका इसका करेंगे गाइडेड वाले का, ठीक है। तो गाइडेड वाले केस के लिए आपका क्या फॉर्मूलेज होते हैं वो मैंने आपको बताया था अभी थोड़ी देर पहले। H T will be equal to H S minus H A, है ना। तो सबसे पहले आपको हॉरिजॉन्टल फोर्स निकालना पड़ेगा, देन आपको वर्टिकल फोर्स निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो if the case, if the cable is on pulley, तो वर्टिकल फोर्स क्या आएगा, हॉरिजॉन्टल फोर्स क्या आएगा, उसको आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो फॉर गाइडेड पुली सपोर्ट सबसे पहले आपका हॉरिजॉन्टल फोर्स निकाल देते हैं। तो horizontal force H T will be equal to क्या होता है इसमें, H S minus H A, right. ऐसा प-, जरूरी नहीं कि आपका हमेशा H S minus H A ही होगा, हमें नहीं पता कौन सा बड़ा है, इसलिए मैंने आपका एच एस से एच ए को माइनस कर रहा हूँ। अगर नेगेटिव आएगा तो दैट मीन्स आपका एच ए बड़ा था और आपका जो हॉरिजॉन्टल फोर्स होगा वो आपका किस डायरेक्शन में होगा, एच ए के डायरेक्शन में होगा, राइट। तो एच एस की वैल्यू विल क्या होगी, H S is the horizontal component of T max, right. तो T max dot cos theta, theta is 21.80, right, minus H A, H A is the horizontal component of T max. यहाँ पे भी आपका टी मैक्स रहेगा सेम, ठीक है। यहाँ पे हम टी वन नहीं यूज़ करेंगे, इसका ध्यान रखना आप लोग, क्योंकि in the case of guided pulley support आपका दोनों ही केबल्स में टेंशन सेम रहता है, क्लियर है। तो एच ए की जो वैल्यू होगी वो आपकी क्या होगी, T max multiply by cos alpha, and alpha की वैल्यू कितनी है आपकी, अल्फा की वैल्यू आपकी कितनी है, 30 डिग्री है, क्लियर है। तो यहाँ से आपको टी मैक्स की वैल्यू ऑलरेडी गिवन है, टी मैक्स कितना है, 3231.1, है ना, cos 21.8 minus 3231.1 cos 30। इसको आप सॉल्व कर लोगे तो आपको वैल्यू मिल जाएगी एच एस एच टी की, हॉरिजॉन्टल फोर्स की। तो ये वैल्यू आपकी जो आ रही है ये है आपकी 201.82 किलो न्यूटन।
210 आ रही है, ठीक है? This is H T and अगर आपका वर्टिकल फोर्स कैलकुलेट करते हो तो वर्टिकल फोर्स का भी हमने फॉर्मूला लिखा था ऊपर। Vertical force on tower is equal to V A plus V S तो आपको यहाँ पे V A plus V S कर देना है। एंड वी ए की वैल्यू क्या होगी? It is the vertical component of tension in anchor cable तो एंकर केबल में आपका T max multiply by cos thirty degree हो जाएगा।
Sir
हम्म हाँ परमवीर।
sir two two zero one आ रही है सर।
sir sine नहीं होगा क्या साइन थर्टी?
हाँ सॉरी साइन थर्टी हाँ परमवीर आप क्या कह रहे हो?
Sir two zero one point nine आ रहा है
हाँ सॉरी टू ज़ीरो वन आएगा। हाँ सॉरी मैंने टू ज़ीरो वन ही बोला होगा, लेकिन वहाँ पे टू हंड्रेड टेन दे दिए, लिख दिया है है ना? Two zero one point eight two आ रहा है बुक में, अगर आपका नाइन भी आ रहा है तो is accurate okay तो उसको मैं ठीक कर देता हूँ आपका। और वर्टिकल क्या होगा आपका? दोनों ही फोर्सेस का सम हो जाएगा। तो आप अगर वर्टिकल फोर्सेस कैलकुलेट करते हो टी मैक्स की वैल्यू इसमें पुट करते हो तो आपको जो वर्टिकल फोर्स मिल रहा है on towers that is equal to आप लोग इसे चेक कर लेना that is two eight one five point four eight kilo newton ठीक है? ये सॉल्यूशन वगैरह करना आप आप खुद से कर सकते हो, ये प्लस माइनस तो कर ही लोगे, ठीक है? तो these are the vertical forces on towers in the case of guided pulley support right next question देखते हैं फटाफट से। एंड इन दिस क्वेश्चन आपका क्या होगा? आपकी जो केबल्स के जो एंड है वो डिफरेंट लेवल पे होंगे राइट अभी जो हमने क्वेश्चन किया था उसमें आपके सेम लेवल पे थे आपके दोनों एंड बट इस केस में आपका थोड़ा डिफरेंट हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा थोड़ा। केबल में थोड़ा जो एंड्स है वो एक, उनमें कुछ डिफरेंस होगा उनके हाइट लेवल हाइट्स पे, ठीक है? तो फटाफट से इसको पढ़ लेते हैं एक बारी, इसमें क्या डिफरेंस है डिफरेंस है। A flexible suspension cable of weight three by four newton per metre तो यहाँ पे आपको केबल का वेट गिवन है right three by four newton per metre तो किसी भी चीज़ का जो वेट होता है वो आपका यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड की हेल्प से लेते हो आप, है ना? अगर आपका मैं वॉल का वेट दूँगा तो वॉल का वेट मैं आपका यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड की हेल्प में दूँगा, आपको मैंने बताया पहले भी राइट मतलब एक वॉल अगर 10 मीटर की है तो मैं आपको 10 मीटर का टोटल लोड नहीं दूँगा, मैं कहूँगा कि आपका एक मीटर में 10 किलोमीटर का फोर्स है, तो 10 किलोमीटर पर मीटर इसका लोड है इस वॉल का, है ना? सिमिलरली आपको जो केबल है वो काफ़ी लंबी होगी, 30-40 मीटर की केबल होगी, तो मैं क्या कहूँगा आपका पर मीटर का फोर्स वेट दे दूँगा उसका कि पर मीटर इसका वेट कितना है, थ्री बाई फोर है, राइट। तो यहाँ पे जो आपको ये वेट गिवन है ये in the form of uniformly distributed load given है, राइट। तो आपको इस जो वेट को आपको एज अ UDL कंसिडर करना है अपने क्वेश्चन में।
देन कह रहा है hangs between two vertical walls 60 metre apart. यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है कि आपके जो केबल हैंग कर रही है, जहाँ जहाँ आपके जो केबल के एंड्स हैं वो आपके 60 मीटर अपार्ट है, मतलब उनकी जो हाइट लेवल, हाइट डिफरेंस है वो कितना है, 60 मीटर का डिफरेंस है, ठीक है। The left end being attach to the wall at point 10 metre below the right hand end, oh sorry, यहाँ पर जो 60 मीटर अपार्ट आपको जो डिस्टेंस गिवन है ये इनकी वर्टिक सॉरी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस गिवन है, राइट। मतलब दो एंड्स के बीच में जो आपका हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है वो 60 मीटर दूरी है उनके बीच की, और जो आपकी वर्टिकल डिस्टेंस है उन दोनों के बीच में वो 10 मीटर है, सॉरी, ठीक है, राइट। तो the left end being attach to the wall of point 10 metre below the right hand end, ठीक है, राइट हैंड से नीचे आपका लेफ्ट हैंड हैंड है 10 मीटर की डिस्टेंस पे, right. A concentrated load of 100 newton, एक और लोड आपका गिवन है यहाँ पर कि एक point load आपका 100 newton is attached to the cable in such a manner that the point of attachment of the load is 20 metre horizontally from the left hand and 5 meter below the left hand support. तो ये आपका यहाँ पे जो इस लाइन से यहाँ तक ये लिखा है आपका, ये वो कह रहा है कि आपका एक point load है 100 न्यूटन का जो कि आपका केबल में कहीं पे अटैच है और उसकी आपकी लोकेशन गिवन है। लोकेशन कितनी गिवन है आपको उसमें, वो 20 मीटर है लेफ्ट हैंड साइड से हॉरिजॉन्टली एंड 5 मीटर है लेफ्ट हैंड साइड से वर्टिकली, राइट। तो हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल डिस्टेंस दोनों ही गिवन है उस पॉइंट की, क्लियर है, फ्रॉम लेफ्ट हैंड सपोर्ट से, राइट। तो अब आपका क्वेश्चन पूछ रहा है वो show that the maximum resultant cable tension is at the right hand, right hand end and find its value. आपको शो करना है कि जो आपको मैक्सिमम टेंशन मिल रहा है केबल में वो आपका राइट हैंड साइड में मिल रहा है, राइट हैंड जो आपका सपोर्ट है वहाँ पे आपको मैक्सिमम टेंशन मिल रहा है, ये आपको शो करना है और उसकी वैल्यू भी कैलकुलेट करनी है, right. And the last line ये लिखी है आपके the cable weight may be taken as uniformly distributed horizontally. वही जो आपको मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि जो केबल का वेट है आप उसको UDL कंसिडर करोगे। क्वेश्चन सभी को क्लियर है? तो सबसे पहले इसका डायग्राम समझ लेते हैं। देखो इसका डायग्राम मैंने यहाँ पे बनाया है, ठीक है। तो आपको डायग्राम में सबसे पहले इसके एंड्स बना लो आप लोग। तो आपको यहाँ पे एंड दिख रहे होंगे आपको, जो आपका जो ए वाला एंड है दैट इज लेफ्ट एंड, और जो आपका बी वाला एंड है दैट इज राइट हैंड। इन दोनों एंड्स के बीच की जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है, ये वाली डिस्टेंस, इसको मैंने कितना लिखा है, 60 मीटर लिखा है। देखो नीचे यहाँ पे देखो, ये आपको 60 मीटर गिवन है, राइट। एंड ए और बी के बीच की जो वर्टिकल डिस्टेंस है वो कितनी गिवन है आपको, 10 मीटर गिवन है यहाँ पर, राइट। तो इसलिए मैंने आपका जो लेफ्ट हैंड साइड बनाई है वो आपकी बी से 10 मीटर डाउन बनाई है, क्योंकि यही क्वेश्चन में गिवन था आपका। लेफ्ट हैंड क्या है आपका, बी से 10 मीटर बिलो है, तो दैट इज वाई आपका बी ए आपका 10 मीटर नीचे बनाया है, ठीक है।
और पूरे ही केबल में आपका एक UDL एक्ट कर रहा है of intensity three by four. ये UDL क्या है आपका? वेट ऑफ द केबल है। तो जो आपका मैंने ये केबल में आपका UDL लगाया है वो आपका वेट दिखा रहा है और उसकी इंटेंसिटी कितनी है? Three by four newton per metre, ठीक है। देन आपका उसने कहा था कि आपका एक point load एक्ट कर रहा है, राइट। तो मैंने आपका एक हंड्रेड न्यूटन का point load एक्ट करवाया है यहाँ पर, और इस point load की जो डिस्टेंस है वो आपको क्वेश्चन में गिवन है from left hand side, left hand end से गिवन है आपको, ठीक है। तो इस पॉइंट की जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है वो ट्वेंटी मीटर गिवन है आपको from left hand end, and इस पॉइंट की जो वर्टिकल डिस्टेंस है फ्रॉम लेफ्ट हैंड वो कितनी गिवन है? फाइव मीटर गिवन है, राइट। तो मैंने आपकी फाइव एंड ट्वेंटी मीटर यहाँ पर डायग्राम में शो कर रखी है। तो ये डायग्राम पॉसिबल है कि आपको क्वेश्चन में ना गिवन हो, आपको खुद से बनाना पड़े। तो डायग्राम मैंने कैसे बनाया है सारी इन्फॉर्मेशन इसमें शो करी है, ये आपको समझ में आनी चाहिए। क्लियर है डायग्राम सभी को? क्योंकि डायग्राम ही इंपॉर्टेंट है। अगर डायग्राम आपने गलत बना दिया तो आपका क्वेश्चन पूरा गलत ही सॉल्व होगा। अगर आपने डायग्राम सही बना दिया तो आपका ईजिली सॉल्व हो जाएगा, इसमें कोई ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। हमें क्या करना है, टेंशन कैलकुलेट करना है। तो हमें टेंशन कैलकुलेट करना है दोनों ही जगह पे। एक आपको ए पॉइंट पे भी टी ए कैलकुलेट करना पड़ेगा और आपको बी पॉइंट पे भी टी बी कैलकुलेट करना पड़ेगा, क्योंकि इस केस में, इस वाले केस में आपका जो वर्टिकल फोर्सेज हैं V A and V B, ये दोनों आपके सेम नहीं रहेगी, क्योंकि यहाँ पर आपकी सिमेट्री नहीं है। यहाँ पे आपकी ज्योमेट्रिक सिमेट्री भी नहीं है, आपके दोनों ही एंड्स डिफरेंट लेवल पे है और आपका लोडिंग भी आपके डिफरेंट है, है ना, क्योंकि आपका यहाँ पे एक point load लग रहा है जो आपका लेफ्ट हैंड साइड की तरफ है, सेंटर पे नहीं है। तो देयरफॉर इस केस में आपका जो V A and V B है वो दोनों ही डिफरेंट रहेंगे। तो अगर आपके V A and V B दोनों ही डिफरेंट है तो देयरफॉर आपका जो T A and T B जो आपके टेंशन हैं वो, वो भी आपके दोनों डिफरेंट रहेंगे। तो आपको T A and T B दोनों ही कैलकुलेट करने पड़ेंगे। And to calculate T A and T B सबसे पहले आपको वर्टिकल फोर्सेस कैलकुलेट करने पड़ेंगे एंड हॉरिजॉन्टल फोर्सेस कैलकुलेट करने पड़ेंगे, देयर राइट। तो आपको T A and T B निकालने के लिए आपको पहले V A and V B निकालना पड़ेगा और आपको ये एच बी निकालना पड़ेगा, राइट। तो V A and V B और एच निकालने का प्रोसीजर आपका सेम ही है, जैसे अभी हमने सेम करा है यहाँ पर, राइट। तो in this case V A and V B निकालने के लिए आपको मोमेंट लेना पड़ेगा, राइट। तो मैंने आपका सबसे पहले मोमेंट लिया है आपका ए पॉइंट पे, तो मैंने summation of M A equal to zero कर दिया है ना, ताकि मैं आपका वी बी को निकाल सकूँ, राइट। तो मोमेंट निकालने में आपको सिखा नहीं रहा हूँ इक्वेशन कैसे बनी, आप इजीली निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। देखो वी बी की डिस्टेंस आपकी सिक्सटी होगी तो वी बी इंटू सिक्सटी लिखा है मैंने। फिर आपका यहाँ पे एक हंड्रेड न्यूटन का नोड लग रहा है तो हंड्रेड की डिस्टेंस आपकी ए तक कितनी है, ट्वेंटी है, क्वेश्चन में गिवन है आपको। और आपका ये जो एच है, जो आपका वी, वी बी पे आपका जो एच लग रहा है, इसको भी आप कंसिडर करोगे क्योंकि ये भी आपका ए पॉइंट से पास नहीं हो रहा है इस केस में। तो एच की डिस्टेंस ए पॉइंट तक कितनी है आपकी, ये वर्टिकल डिस्टेंस आप कैलकुलेट करोगे, ये कितनी है आपकी, टेन है, राइट।
और साथ में आपका जो ये P L multiply by L by two है, ये आपका क्या है? Due to uniformly distributed load जो आपका केबल में लग रहा है राइट जो आपका पी एल है P L is total load and P L को मल्टीप्लाई किया है हमने इसके डिस्टेंस से दैट विल बी सेंटर आपका सेंटर पैक कर रहा होगा ये एल बाई टू पे राइट तो इक्वेशन को सॉल्व करोगे आपको वी बी की वैल्यू मिलेगी। बट आप इस इक्वेशन में एक चीज़ का ध्यान रखोगे कि आपको यहाँ पे दो वेरिएबल्स पता है V V B and H दोनों की वैल्यू आपको नहीं पता है। तो इस इक्वेशन से आपको किसी भी की वैल्यू नहीं मिलेगी, आपको एक इक्वेशन मिलेगी इन टर्म्स ऑफ़ एच है ना? तो यहाँ पे आपको जो वी बी की वैल्यू मिल रही है वो आपको एच की फॉर्म में मिल रही है। अभी आपका जो एच है वो अननोन है। देयरफॉर मैंने आपको इसे इक्वेशन नंबर वन माना है, ठीक है? अभी इसको सॉल्व करने के लिए मुझे आपके एक और इक्वेशन की हेल्प पड़ेगी, राइट? तो उस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए मैं आप क्या करूँगा, मैं मोमेंट ले रहा हूँ आपका कहाँ पर, सी पे ले रहा हूँ। Moment at C will be equal to zero, है ना? आपको पता है कि केबल के हर एक पॉइंट पे आपका मोमेंट ज़ीरो रहता है। तो मैंने आपका सी पे ही क्यों मोमेंट ले रहा हूँ, उसके पीछे का रीज़न ये है, अगर मैं आपका बी पे लेता मोमेंट तो मुझे वहाँ पे आपका तीसरा वेरिएबल मिल जाता, that is V B V A, है ना? आपका वी ए एक और अननोन है वो भी मिल जाता आपका। तो एक और अननोन लेके कुछ फ़ायदा नहीं है, आपके तीन अननोन हो जाते हैं, मैं सॉल्व नहीं कर पाता, राइट?
सर पी की वैल्यू कितनी है?
किसकी वैल्यू?
P P
पी की वैल्यू थ्री बाई फोर यहाँ पे डायग्राम में लिखी है, थ्री बाई फोर, है ना? यहाँ पे मैंने मेंशन भी किया आपके थ्री बाई फोर। ये आपका वेट ऑफ द केबल है, three by four newton per metre, right? तो दैट इज़ वाई मैं आपका, हाँ, बिकॉज मैं आपका बी पे मोमेंट नहीं ले सकता हूँ, क्योंकि अगर बी पे बी पे मोमेंट लेता हूँ तो मुझे आपका इक्वेशन में वी ए मिल जाएगा and V A will be another unknown. तो एक और अननोन इंट्रोड्यूस करके कुछ फ़ायदा नहीं होगा, मेरी इक्वेशन सॉल्व नहीं होगी। मुझे आपकी नेक्स्ट इक्वेशन जो ऐसी चाहिए जहाँ पे आपका वी बी और एच ही रहे, तो दैट इज़ वाई मैं आपका सी पे मोमेंट ले रहा हूँ, क्योंकि मुझे सी सी की लोकेशन पता है, इसलिए मैं आपका सी सी पे मोमेंट ले रहा हूँ, राइट? केबल का मैं केबल में आपका हर एक पॉइंट पे जीरो होता है मोमेंट, पर मैं आपका सी पे ही क्यों मोमेंट ले रहा हूँ, इसके पीछे का रीज़न आपको समझ में आना चाहिए, क्योंकि सी की लोकेशन मुझे पता है, इसलिए मैं आपका सी पे मोमेंट ले रहा हूँ। और सी पे मोमेंट लेके मैं आपका लेफ्ट साइड कंसिडर करूँ या राइट हैंड साइड कंसिडर करूँ, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो आप बताओ मुझे कि मुझे कहाँ पे देखना चाहिए, राइट हैंड साइड देखना चाहिए, लेफ्ट हैंड साइड देखना चाहिए, बताओ फटाफट से। अगर मैं सी पे मोमेंट ले रहा हूँ, राइट हैंड साइड देखना चाहिए, क्योंकि राइट हैंड साइड में आपको वी बी और वी एच एच मिलेगा, है ना?
right hand side sir.
तो मैंने आपका राइट हैंड साइड देखा है, तो वहाँ से मैंने आपकी इक्वेशन जनरेट करी और मुझे दोबारा वी बी और एच की आपको एक और इक्वेशन मिल गई, इक्वेशन नंबर टू, है ना, यहाँ से।
तो आपके पास दो इक्वेशन हैं एंड दो वेरिएबल्स हैं, तो आप इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके आप वी बी एंड एच की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो। कोई सा भी फॉर्मूला लगा सकते हो आप, सब्स्टिट्यूशन मेथड लगा लो या एलिमिनेशन मेथड लगा लो, आपकी मर्जी है। तो from equation number one and equation number two आपको वी बी की वैल्यू एंड एच की वैल्यू मिल जाएगी। तो वी बी की आपकी 88.5 आ रही है, एच की वैल्यू 196 आ रही है, राइट। जब आपकी वी बी और एच की वैल्यू मिल गई है तो आप वी ए की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो with the help of summation F Y equal to zero, है ना। आपको पता है वर्टिकल फोर्सेस का सम जीरो होता है, राइट। तो V A will be equal to total downward load minus V B. तो टोटल लोड कितना लग रहा है आपका केबल में, हंड्रेड का पॉइंट, हंड्रेड किलोन्यूटन का आपका point load लग रहा है, प्लस आपका जो केबल का वेट है three by four multiply by length, है ना। और इसमें से हम आपका वी बी माइनस कर देंगे तो आपका वी ए निकल जाएगा, राइट। तो आपका यहाँ से हमने वी ए को कैलकुलेट कर दिया 56.5, क्लियर है। तो आपका वी ए भी आ गया, वी बी भी आ गया और एच भी आ गया है, है ना। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपकी जो मैंने क्वेश्चन में आपसे पूछा था, क्वेश्चन में उसने कहा था कि आपका किस एंड पे आपका मैक्सिमम टेंशन आपको मिलेगा, राइट। तो देखो आपका यहाँ पर वी बी आपका वी ए से बड़ा है, since V B is greater than V A, तो डेफिनेटली आपका जो टी बी होगा वो भी आपका टी ए से बड़ा होगा, राइट। क्योंकि टेंशन की वैल्यू आपकी किस किस पे डिपेंड करती है, वर्टिकल फोर्स पे डिपेंड करती है और हॉरिजॉन्टल फोर्स पे डिपेंड करती है। हॉरिजॉन्टल फोर्स आपका दोनों ही एंड्स पे सेम है, पर वी ए और वी बी आपका दोनों में डिफरेंट है। तो जहाँ पे आपका V B, V vertical force बड़ा होगा वहीं पे आपको टेंशन ज़्यादा मिलेगा। तो यहाँ पे आपका वी बी बड़ा है, that is, that means आपका टी बी आपका ज़्यादा होगा, राइट। और आपकी इनकी वैल्यूज कैलकुलेट भी करनी पड़ेगी। तो आप टी ए की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो with this formula, T A will be equal to under root of V A square plus H square and T B will be equal to under root of V B square plus H square, right. यहाँ पे आप वी ए एंड एच की वैल्यू पुट करो और यहाँ से आपको टेंशन की वैल्यू मिल जाएगी, राइट। आपको मेनली ये टी बी निकालना है जो आपका मैक्सिमम टेंशन है, ये आपका मैक्सिमम टेंशन होगा, इसको आप सॉल्व कर लेना और यहाँ से आपको मैक्सिमम टेंशन की वैल्यू मिल जाएगी। केबल है जिसका आपका सेंट्रल डिप 12 मीटर है एंड इसकी एंड्स की डिस्टेंस जो है आपकी एंड टू एंड डिस्टेंस ये कितनी है, 120 मीटर गिवन है। देन क्या है, the cable carries a UDL of intensity 2 kilometre per metre of horizontal length. तो आपको इस केबल में UDL एक्ट कर रहा है और उस UDL की इंटेंसिटी कितनी है, 2 किलोमीटर पर मीटर है, राइट। तो आपसे ये पूछ रहा है calculate the change in the horizontal tension if the temperature rises by 20 degree Fahrenheit from the original.
Take alpha equal to six into ten के पावर माइनस सिक्स पर वन डिग्री फ़ारेनहाइट। तो आपसे ये कह रहा है कि अगर आपका टेम्परेचर में ट्वेंटी डिग्री का राइज होता है और यूनिट आपको फ़ारेनहाइट गिवन है यहाँ पर फ़ारेनहाइट, तो अगर आपको ट्वेंटी डिग्री फ़ारेनहाइट अगर टेम्परेचर बढ़ता है तो उससे आपका जो हॉरिजॉन्टल टेंशन होता है एट केबल एंड्स, एच और वी होता है ना अपने यहाँ पे एच, इसमें आपका क्या चेंज आ रहा है, ये आपका इंक्रीज कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है, और कितना चेंज हो रहा है, वैल्यू क्या है, उसको आपको कैलकुलेट करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको एच कैलकुलेट करना पड़ेगा यहाँ पर कि आपका एक्चुअल में एच कितना आ रहा है, है ना, चेंज कितना हो रहा है उससे निकालने से पहले आपको कि किस पे चेंज हो रहा है वो निकालना पड़ेगा। तो एच की एग्जैक्ट वैल्यू क्या है पहले, जब आपका टेम्परेचर नॉर्मल था, ओरिजिनल था टेम्परेचर, तो इन that case H का फॉर्मूला आपको पता है, H is equal to P L square by eight D, ये हमने आपका UDL केस के लिए निकाल रखा है। पी की वैल्यू आपको गिवन है टू, एल की वैल्यू आपको गिवन है one twenty, and D is central dip that is twelve metre, right. तो इन सारी वैल्यूज को पुट करोगे तो आपको एच की वैल्यू मिल गई है थ्री हंड्रेड किलोन्यूटन। तो इन ओरिजिनल टेम्परेचर आपका एच की वैल्यू आपको थ्री हंड्रेड किलोन्यूटन मिल रही है। Then आपका ट्वेंटी डिग्री फ़ारेनहाइट जब टेम्परेचर इंक्रीज करेगा तो उसके बाद आपका क्या चेंज आएगा इस वैल्यू पे, है ना। तो इसको निकालने के लिए आपके पास एक फॉर्मूला गिवन है, that is delta H upon H equal to minus three by sixteen L square upon D square alpha T. ये फॉर्मूला हमने आपका डिराइव किया था एक आध लेक्चर पहले, जब हमने डेरिवेशन देखे थे तब आपका ये फॉर्मूला वहाँ पे डिराइव किया था, राइट। तो इस फॉर्मूले में आपको सारी वैल्यूज गिवन है, आपको निकालना क्या है, आपको यहाँ पर आपको डेल्टा एच निकालना है। Delta H is the change in H, right, change in horizontal tension. तो आपको डेल्टा एच की वैल्यू निकालनी है, बाकी सारी वैल्यूज आपको गिवन है। आपको एच आपने निकाल रखा है थ्री हंड्रेड, एल आपको गिवन है वन ट्वेंटी, डी आपको गिवन है ट्वेल्व, अल्फा आपको गिवन है, राइट। अल्फा की वैल्यू कितनी है, सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स। एंड यहाँ पे जो आपको टी दिख रहा है, this T is change in temperature. तो चेंज इन टेम्परेचर कितना हुआ है आपके पास, ट्वेंटी डिग्री का चेंज हुआ है, राइट। तो आप सारी वैल्यूज को पुट कर दो यहाँ पर, थ्री बाई सिक्सटीन, एल की वन ट्वेंटी पुट कर दिया है, डी की ट्वेल्व कर दिया है, अल्फा की वैल्यू पुट कर दिया, टी की वैल्यू पुट कर दिया, राइट। तो यहाँ से आपको डेल्टा एच अपॉन एच कितना मिल गया है, minus nine by four into ten की पावर माइनस थ्री, राइट। यहाँ से आपका एच आपका ऊपर मल्टीप्लाई में जाएगा और आपका डेल्टा एच आपका कैलकुलेट कर देंगे आप लोग, है ना। तो डेल्टा एच की जो वैल्यू मिल रही है आपको क्या मिल रही है, minus zero point six seven five kilo newton. That means आपका जो चेंज आया है वो ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन फाइव का आया है और माइनस साइन शो कर रहा है कि आपका डिक्रीज हुआ है एच की वैल्यू में, राइट। तो delta H is zero point six seven five and this is decrease, आपका एच की वैल्यू डिक्रीज करी है। तो अगर आपकी पहले तीन सौ वैल्यू थी एच की एट ओरिजिनल टेम्परेचर, वो बाद में कितनी हो गई आपकी कन्वर्ट होके three hundred minus zero point six seven five, right. तो ये आपकी कितना आ जाएगा, इसको कैलकुलेट कर लोगे आप लोग, है ना? ये आपका आ जाएगा आपका, ये आपका आ रहा है two hundred and ninety nine point three two five, है ना? Two nine nine point three two five kilo newton. इस तरह का क्वेश्चन भी आपका आ सकता है, काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन था, है ना? जैसे इसने आपका यहाँ पे हॉरिजॉन्टल टेंशन का चेंज पूछा है, वैसे ही आपका वो चेंज इन स्ट्रेस भी पूछ सकता है, है ना? आपका जो हमने फॉर्मूला देखा था डेल्टा एच अपॉन एच, वहाँ पर आपकी दो तीन चीज़ें और लिखी थी, डेल्टा एफ अपॉन एफ भी लिखा था, तो उसका भी सेम ही फॉर्मूला होता है आपका। तो चेंज इन स्ट्रेस भी पूछ सकता है आपका, तो आपका सेम ही फॉर्मूला वहाँ पे यूज़ करोगे।
एक्सक्यूज मी सर
हाँ नरेश बोलो।
सर कल के क्वेश्चन में थोड़ा डाउट है सर।
हाँ चलो ठीक है, पूछ लो कल के क्वेश्चन में क्या डाउट है, अभी टाइम है हमारे पास।
सर वाई सी नहीं निकल रहा है मेरा।
वाई सी नहीं निकल रहा, जो आपको मैंने कल क्वेश्चन दिया था वो बोल रहे हो,
यस सर
ये वाई सी नहीं निकल रहा होगा आपका, है ना?
सर अगर हम सेंटर पे मूवमेंट ले रहे हैं तो sir S into Y C is equal to nine sixty है नाइन हंड्रेड सिक्सटी सर.
हाँ आपने इसका सॉल्यूशन देखा, सॉल्यूशन जो आपको दिख रहा है स्क्रीन में, इसमें क्या किया है आपको कुछ समझ में आया इन्होंने क्या करा है?
No sir. सर ये देखा नहीं मैंने।
तो उसको देखना था ना, तभी तो मैंने आपको दिया, क्योंकि इसमें कुछ डिफरेंट था। अगर सेम होता तो मैं क्यों देता आप। चलिए ठीक है, देखो यहाँ पे क्वेश्चन देने का मेरा आपका ये रीज़न था क्योंकि आपके इस तरीके से और क्वेश्चन भी आ सकते हैं, है ना, वो आप कर नहीं पाओगे अगर आपको ये नहीं पता होगा। तो इस क्वेश्चन में आप एक बात समझो कि यहाँ पे आपको वाई सी निकालना पड़ेगा पहले, राइट। तो वाई सी कैसे निकाला है इन्होंने? अब यहाँ पे वाई सी नहीं गिवन है तो आपको यहाँ पे एक चीज़ गिवन है, वो हम्म, आपको यहाँ पे length of the cable given है, right.
बाकी सब गिवन।
A light cable 18 metre long, जो आपको पिछले वाले क्वेश्चन में नहीं गिवन था, राइट। तो यहाँ पे ये डिफरेंस है आपका, यहाँ पे आपको length of the cable given है। जब आपको length of the cable given होती है ना, तो आप उसकी हेल्प से डिफ्लेक्शन को निकाल सकते हो। यहाँ पे इन्होंने क्या किया है, आपका एक ट्रायंगल लिया है, ये जो आपका लेफ्ट हैंड साइड वाला ट्रायंगल दिख रहा है,
यस सर.
केवल आपका हाफ पार्ट लिया है, right hand right angle triangle दिख रहा है जो आपको लेफ्ट लेफ्ट वाला, इसको लिया है। और आपका यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम लगाई है इन्होंने। क्या किया है मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ, ठीक है। इसका बना लेते हैं यहाँ पे डायग्राम।
ये इसका डायग्राम है, ये आपको सेंटर में वाई सी पूछा है उसने। ये डिस्टेंस आपको एट गिवन है, ये भी आपको एट गिवन है। और अब देखो यहाँ पर आपको ये लेंथ निकालनी है पहले केबल की, ठीक है। इसको मैं आपका एल वन मान लेता हूँ एंड इसको मैं आपका एल टू मान लेता हूँ। तो आपको यहाँ पे दो ट्रायंगल दिख रहे हैं, तो आप एल वन कैलकुलेट कर सकते हो इस वाले राइट एंगल ट्रायंगल से जो आपका लेफ्ट हैंड साइड वाला दिख रहा है। तो जो आपका एल वन होगा वो कितना होगा आपका, under root of eight square plus Y C square. क्यों नरेश, यही होगा?
Yes sir yes sir.
हाँ, और एल टू क्या होगा आपका, एल टू भी सेम ही होगा, एल टू भी देखो आपका सेम ही ट्रायंगल है वो, है ना, सेम ही होगा आपका एल टू भी, राइट। तो total length of the cable कितनी हो जाएगी आपकी, L one plus L two हो जाएगी, ठीक है, L one plus L two, right. यहाँ पे आपको एल गिवन है ऑलरेडी, एल कितना गिवन है आपको, एटीन मीटर गिवन है क्वेश्चन में। तो एल की वैल्यू को आप एटीन पुट कर दो और L one plus L two कितना हो जाएगा आपका, दोनों सेम है तो आपको मैंने टू से मल्टीप्लाई कर दिया, two multiply by eight square plus Y C square. तो I hope आप यहाँ से वाई सी की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो इस इक्वेशन से,
Yes sir yes sir.
ठीक है। तो वही इन्होंने यहाँ पे भी किया है, ठीक है, है ना, यही करा है ना आपका। देखो two multiply by eight square plus Y C का स्क्वायर, और ये वन बाई टू मतलब आपका अंडर रूट में है ये, आया समझ में?
Yes sir.
अब कैलकुलेट हो जाएगा आपका वाई सी, वाई सी निकल जाएगा, फिर आपका हॉरिजॉन्टल रिएक्शन निकल जाएगी एंड then आपका Tension भी निकल जाएगा, ठीक है।
Yes sir.
तो अगर यहाँ पे आपका मैंने एक वो लिखा है आपका, है ना, फिर आपको एक क्वेश्चन देता हूँ जिसका सॉल्यूशन अगर आप बुक में देखना चाहो तो आपको मिल सकता है वो
सर इस मेंबर बता देते इसका टेंशन कितना रहा।
वीसी पुणे में बुक में बस वीसी टेंशन आप बुक में देखो ना कितना आ रहा है, one thirty point nine seven आ रहा है, one thirty point nine seven newton आ रहा है, ठीक है। ठीक है, तो मैं आपको एक केबल क्वेश्चन दे रहा हूँ, ठीक है। आ, ये उससे डिफरेंट है थोड़ा, मतलब इसमें आपका जो सॉल्व करने का जो आपका तरीका होगा वो थोड़ा सा डिफरेंट रहेगा। हाँ, तो पहले इसका डायग्राम बना लेते हैं। आपका डायग्राम यहाँ पे गिवन नहीं है, तो डायग्राम में आपका ये कह रहा है कि एक लाइट केबल है जो कि 18 मीटर लॉन्ग है, is supported at two ends at the same level, दो एंड पे सपोर्टेड है जिनका लेवल सेम है, राइट। एंड और the supports are sixteen metre apart तो जो सपोर्ट्स हैं आपके वो क्या हैं? सोलह मीटर की दूरी पे हैं। राइट तो सबसे पहले इतना ही बना लेते हैं आप लोगों का। आ, आपके ठीक है मैंने सबसे पहले आपके सपोर्ट्स बना दिए हैं। ये आपके सपोर्ट्स हो गए दो। और इन सपोर्ट्स की बीच की डिस्टेंस आप लोगों को गिवन है। आ, कितनी गिवन है आप लोगों को? ये आपको सिक्सटीन मीटर गिवन है ठीक है?
Sixteen metre.
हाँ। फिर आप केबल बना लोगे फटाफट से एक। ये आपकी केबल बन गई। इस केबल की लेंथ आपको 18 मीटर गिवन है ठीक है? एंड then आपको cable supports three loads of 8, 10 and 12 newton dividing the 16 metre distance in four equal parts है ना? आपके तीन लोड लग रहे हैं और इस तरीके से लग रहे हैं कि आपका 16 मीटर को चार इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दे रहे हैं। मतलब इक्वल डिस्टेंस पे लग रहे हैं। तो 16 को अगर आप चार से डिवाइड करोगे तो कितना मिलेगा आपको? फोर मीटर मिलता है राइट तो आप इसे फोर फोर मीटर पे डिवाइड कर दो राइट ये आपके मैंने चार पार्ट में डिवाइड कर दिया आपके स्पैन को। तो एक आपका यहाँ पर लग रहा होगा, एक आपका यहाँ पर लग रहा होगा सेंटर पे, एक आपका यहाँ पर लग रहा होगा। इनकी वैल्यूज भी आपको गिवन है। पहला आपका एट है, आपका टेन है, ये आपका ट्वेल्व है। तो ये आपका डायग्राम कंप्लीट बन चुका है जो आपको क्वेश्चन में गिवन था, राइट। अब आपको क्या निकालना है, इसका शेप निकालना है केबल का, एंड आपका टेंशन निकालना है हर एक पार्ट पे, ठीक है। तो जो मैंने केबल की शेप बनाई है यहाँ पर, ये गलत बनाई है। आपकी cable due to point load से पैराबोलिक नहीं बनती है। आपकी कैसी बनती है केबल? फनिकुलर पॉलीगन बनती है, राइट। तो आपकी स्ट्रेट स्ट्रेट लाइन होगी कुछ इस तरीके से, जो आपकी मैं रेड बना रहा हूँ रेड से, ये आपकी एक्चुअल शेप दिखाएगा केबल की, राइट, कुछ इस तरीके से। और आपको जो डिफ्लेक्शन मिल रहा है इन तीनों पॉइंट्स में, इनको आप कुछ नाम दे दो। जैसे आपका मैंने एट के नीचे आपको वाई वन मान लिया है, एंड टेन के करस्पॉन्डिंग जो आपको डिफ्लेक्शन मिला है उसको मैंने वाई टू मान लिया है, एंड ट्वेल्व के करस्पॉन्डिंग जो आपको मिला है इसे मैंने वाई थ्री मान लिया है, ठीक है, राइट।
अब हम क्या करेंगे, अब हम अपना क्वेश्चन करना स्टार्ट करेंगे। जो आपके सपोर्ट्स हैं यहाँ पे आपको दो दो रिएक्शंस मिलेगी। सबसे पहले आपको उनको कैलकुलेट करना पड़ेगा, है ना। कौन कौन सी रिएक्शन मिलती है आप लोगों को? दो वर्टिकल मिलती है, एक हॉरिजॉन्टल मिलती है, है ना। हाँ, हॉरिजॉन्टल आपकी सेम रहेगी, वर्टिकल आपकी डिफरेंट रहेगी दोनों सपोर्ट्स के लिए। देखो यहाँ पे आप क्या करने वाले हो, अब आप सब फटाफट से अपना हिंट समझ लो। सबसे पहले आप क्या कैलकुलेट करोगे, V A, V A and V B calculate करोगे, ठीक है। तो V A and V B आप निकाल सकते हो इजीली, आप मोमेंट लेके, कोई डाउट उसमें किसी को?
Yes sir.
V A V B निकल जाएगा आपका, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेप आपका होगा V A and V B calculate करना, ठीक है। This will be first step. Then आपका सेकंड स्टेप होगा आपका जो आपकी मैंने इक्वेशंस बनाई थी ना, एच वाई वाली इक्वेशन जो जनरल थ्योरम से बनती है, राइट। तो वो बनाओगे सबसे पहले आप, ठीक है।
Yes sir.
आ, वो कैसे बनाते हैं उसके लिए आपको मोमेंट्स देना पड़ेगा तीन चार पार्ट में।
Yes sir.
देखिए आपको मोमेंट लेना पड़ेगा कहाँ कहाँ पर, इन पॉइंट्स के नाम दे दो आप लोग, वन टू थ्री नाम ही दे दो इनको, ठीक है, क्योंकि इनका मैंने Y one Y two Y three माना है ना। तो आप moment at at one equal to zero वाली इक्वेशन बनाओगे, देन आप moment at two equal to zero वाली इक्वेशन बनाओगे, देन आप moment at three equal to zero वाली इक्वेशन बनाओगे, राइट। तो वो कुछ इस तरीके से बन जाएगी आपकी H Y something, H Y equal to, यहाँ पे आपको कुछ वैल्यू मिल जाएगी, क्योंकि आप कैलकुलेट कर सकते हो, वी ए आपको पता है, लोड्स की वैल्यू पता है, तो आपके यहाँ पे कुछ ना कुछ आपको इंटीजर वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। एच वाई वन मिलेगा आपको, राइट। एग्जाम्पल ले रहा हूँ, ये वैल्यू आपकी सेम नहीं, यहाँ पे ऐसी नहीं मिलेगी, मैं केवल एग्जाम्पल ले रहा हूँ। ऐसी आपकी ये भी कुछ मिल जाएगी, कुछ इंटीजर वैल्यू मिल जाएगी आपको यहाँ पर, और आपको एच वाई थ्री की वैल्यू भी मिल जाएगी कुछ ना कुछ इस तरीके से, है ना। तो आपको तीन इक्वेशन कुछ इस तरीके की मिल जाएगी। तो यहाँ पे इन तीन इक्वेशन की हेल्प से आप लोग क्या करोगे, आप लोग इनका रेशियो बना दोगे, राइट। तो रेशियो में आपको यहाँ से Y one, Y two, Y three का रेशियो मिल जाएगा, Y one ratio Y two ratio Y three. Ratio करना आपको लोगों को आता होगा ना, एच वन इसको आप डिवाइड कर दो इक्वेशन नंबर वन को इक्वेशन नंबर टू से, हाँ, तो यहाँ से आप इस इक्वेशन को आई होप बना सकते हो, राइट।
Yes sir.
तो यहाँ से आपको रेशियो मिल जाएगा, कुछ वैल्यूज मिल जाएगी इनकी, राइट। यहाँ पे कुछ ना कुछ इंटीजर्स वैल्यू मिल जाएगी आपको।
राइट। अब इससे क्या हेल्प मिलेगा आपको रेशियो बनाने से, आप वाई वन को, हाँ सॉरी वाई टू को वाई वन के टर्म्स में लिख सकते हो, वाई थ्री को भी वाई वन के टर्म्स में लिख सकते हो। अगर आप ये रेशियो ना भी बना रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है। आप क्या करो, इन इक्वेशन की हेल्प से सबको कन्वर्ट कर दो।
इस, इसको सर लेंथ में रखना पड़ेगा।
हाँ क्या करना पड़ेगा, आप यहाँ से वाई टू को कन्वर्ट कर दो वाई वन के टर्म्स में, राइट। वाई टू को वाई वन की टर्म्स में निकाल कैलकुलेट कर लो। उसके लिए आप क्या करोगे, इक्वेशन नंबर, हाँ इक्वेशन नंबर वन को आप डिवाइड कर दो इक्वेशन नंबर टू से, तो आपको मिल जाएगा वाई टू वाई वन के बीच में रिलेशन, राइट।
वाई थ्री को भी वाई वन।
सिमिलरली आप इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर थ्री को डिवाइड आपस में करते हो रेशियो, तो आपको वाई थ्री मिल जाएगा वाई वन के रिस्पेक्ट में। क्लियर है? ये था आपका सेकंड स्टेप, राइट। देन आप क्या करोगे नेक्स्ट, आपको लेंथ गिवन है, अभी आपको वाई वन की वैल्यू नहीं पता है, ना ही वाई टू की वैल्यू पता है, तो सबसे पहले आपको Y one Y two Y three निकालना है। तो ये, ये कैसे निकालोगे आप लोग, ये निकालोगे आप लेंथ ऑफ केबल की हेल्प से, राइट। तो लेंथ ऑफ आपको पता है कितनी है, एटीन मीटर है, और this length will be equal to जो आपका ए वन सेगमेंट है प्लस आपका वन टू सेगमेंट है आपका, प्लस आपका टू थ्री सेगमेंट हो गया, प्लस आपका थ्री बी सेगमेंट हो गया, राइट। चार सेगमेंट आपके पास गिवन है, है ना। कौन कौन से सेगमेंट बता रहा हूँ मैं आप लोगों को। आ, ये आपका ए वन हो गया, ये आपका ए टू हो गया, ये ए थ्री हो गया, ये ए फोर हो गया, राइट। तो आपको ये ए वन की लेंथ निकालनी पड़ेगी by with the help of Pythagoras theorem. Then आपको वन टू की वह ये सेगमेंट की है आपकी लेंथ निकालनी पड़ेगी with the help of Pythagoras theorem, and तीनों की लेंथ निकालोगे, ठीक है।
सर
आप क्या करो, पाइथागोरस थ्योरम लगाओ यहाँ पर। आपको ये फोर वैल्यू गिवन है और आपको ये वाई वन आप एज्यूम कर लो, ठीक है, वाई वन पता है आपको, तो आपका यहाँ से ए वन निकल जाएगा। ए वन कितना निकलेगा आपका, under root four square plus Y one का स्क्वायर, राइट, यही मिलेगा आपको ए वन। फिर ये ए वन तो काफ़ी ईजी आपका निकालना। नेक्स्ट आपका जो वाई आप वन टू निकालोगे, इसमें आपको ध्यान देना है, राइट। आपका जो ये निकलेगा वो कैसे निकलेगा आपको, इस छोटे वाले ट्रायंगल से मिलेगा, राइट। तो इसका परपेंडिकुलर कितना होता है आपका, Y two minus Y one होता है, राइट। तो जो आपका वन टू की लेंथ मिलेगी आपको वो कितनी मिलेगी, under root of four square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर, यही मिलेगा। बताओ फटाफट से। वन टू की लेंथ हमें यही मिलेगी, ये आपकी वन टू की लेंथ है, ठीक है, ये आपकी ए वन की लेंथ थी, नाउ आप लोग इस वन टू की वैल्यू को चेंज कर दो आप वाई वन के टर्म्स में राइट क्योंकि आप अगर इतने सारे वेरिएबल रखोगे तो आपका कोई भी वैल्यू नहीं मिलेगी। तो आपको केवल यहाँ से क्या करोगे वाई वन के टर्म्स में सारे वेरिएबल को चेंज कर दोगे। तो आप वाई टू को वाई वन के टर्म्स में चेंज कर सकते हो, है ना? आपने ऑलरेडी उनके बीच में रिलेशन निकाल रखा है राइट तो यहाँ पे आप उस रिलेशन को यूज़ करोगे और आपकी जो ये वन टू की लेंथ होगी वो वाई वन के टर्म्स में मिल जाएगी आपको। क्लियर है सभी को? आप वन टू की लेंथ वाई वन के टर्म्स में निकाल सकते हो।
यस सर यस सर हम रिलेशन से ये भी फाइंड कर सकते हैं।
हाँ तो सिमिलरली आप टू थ्री में भी करोगे, आपके पास टू थ्री में वाई थ्री मिलेगा कुछ, है ना? आप इसी तरीके से निकालोगे।
यस सर
तो आप जितनी भी लेंथ निकाल रहे हो A one one two two three three भी आप वहाँ पे मेक श्योर करोगे कि आपकी वो लेंथ आई वाई वन के टर्म्स में, है ना? अगर आपका वाई टू वाई थ्री आ रहा है तो उसको कन्वर्ट कर दो वाई वन के टर्म्स में। तो आपकी ये चारों लेंथ आप वाई वन के टर्म्स में निकाल सकते हो राइट देन आप इसको इक्वेट कर दो, जो आपकी लेंथ ऑफ़ द केबल है, कितनी है? एटीन है। फिर आपको एक इक्वेशन मिल जाएगी जहाँ पे आपका केवल वाई वन वेरिएबल होगा। यहाँ से आप वाई वन की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो।
तो सबको ऐड करके ना सर सबको ऐड करके इक्वल
हाँ सबको ऐड करके will be equal to eighteen के बराबर हो जाएगा और वहाँ से आप वाई वन की वैल्यू कैलकुलेट कर लोगे। हाँ राइट समझ में आया सभी को?
यस सर।
हम्म तो अगर आपका वाई वन आ जाएगा तो उससे आप वाई टू निकाल लोगे, क्योंकि आपके पास ऑलरेडी रिलेशन है वाई थ्री भी निकाल लोगे, है ना? फिर आपका जो हमने पहले करा था टेंशन निकालने का तरीका सेम उसी तरीके से निकाल सकते हो। फिर आप थीटा वन थीटा टू निकालो एंड फिर जो नॉर्मल आपका प्रोसीजर है वो कर सकते हो राइट इस क्वेश्चन में बस यही दिक्कत थी कि आपके पास वाई वन नहीं गिवन था, है ना? और जो हमने किया था वहाँ पे आपका वाई वन गिवन था। तो यहाँ पे पहले आपको वाई वन निकालना पड़ेगा तो उसके लिए आपको ये सब काम करना पड़ेगा।